इन विच कंट्री दा अर्रे ओफ एंटेना इस इंस्टार्ड फॉर लार्चेस्ट रेडियो टेलिस्कोप सबसे बड़ी रेडियो दूर्बीन के लिए एंटेना किस मुल्क में नसब है अस्ट्रेलिया हैस स्टार्टेड बिल्टिंग वर्स नेटवर्क ओफ एंटेना इन दा आउट बैक इड्स सेक्शन ओफ वर्ट प्लानर्ज से विल एवेंच्वली बिकम वन ओफ दा मोस्ट पावर्फुल रेडियो टेलिसकोप इन दा वर्ड अस्ट्रेलिया ने आउट बैक में अंटेना का एक वसी नेटवर्क बनाना शुरू कर दिया है इसका सेक्शन जो मनसुबा साजों का कहना है कि आखरकार दुनिया की ताकतवर तरीन रेडियो दूरबीनों में से एक बन जाएगा जब अस्ट्रेलिया में अंटेना मुकमल हो जाएगा और जनुबी अफरिका में पकवानों का एक नेटवर्क स्क्वेर किलोमेटर सिदे की तश्कील करेगा जिसकी तामीर को SKA Observatory के डिरेक्टर जना फिलिप डाइमन ने पीर को एहम करार दिया था G20 Delhi सुमेट 2023 is the upcoming 18th meeting of the group of 20 G20 Sumit scheduled to take place in परागती मैदान New Delhi in 2023 G20 Delhi सुमेट 2023 group of 20 की आइंदा अठारवी meeting है ये चोटी कानफरंस 2023 में नई देली के प्रागती मैदान में होने वाली है India's presidency began on 1st December 2022 and is leading up to the summit in the 4th quarter of 2023 हिंदुस्तान की सिदारत 1 December 2022 को शुरू हुई और 2023 की 24 हमाई में सरबराई इजलास तक जारी रहे गी शीन वान ओफ अस्ट्रेलियन करिक्टर डाइड ऑन 4th मार्च 2022 इन दा एज ओफ 52nd जियर्स ओर वाल बार्च डाइड फ्रॉम नैच्रल काज़ इन थाईलेंड अस्ट्रेलियन करिक्टर शीन वान का इंतकाल 4 मार्च 2022 को 52 सार की उमर में हुआ जबके वान की मौत थाईलेंड में कुदर्ती वजूहाद से हुई थी Which country will host the 28th Conference of Parties in 2023 कौन सम्मुल्क 2023 में पार्टियों की 28th Conference की मेजबानी करेगा The 28th Conference of Parties COP28, the formal meeting of the United Nations Framework Convention on Climate Change Parties will convene from 30th November to 12th December 2023 It will take place at the Dubai Expo City in the United Arab Emirates The 28th Conference of Parties COP28 अक्वाम में मतायदा के Framework Convention on Climate Change Parties का बाजबता इजलाज 30th November से 12 December 2030 तक मनक्द होगा ये मतायदा अरब अमाराद के दुबई एक्सपोसिटी में मनक्द होगा Which international bank approved financing for green investment in Bangladesh The World Bank approved 250 million dollars in financing to help Bangladesh strengthening environment management and promoted private sector participation in green investment आलमी बैंक ने बंगलादेश को माखोलियात के इंतजाम को मजबूत बनाने और सब सर्मायकारी में निज्जी शुबई की शराकत को फरोग देने में मदद के लिए 250 million dollar की financing की मनजूरी दी है China said on April 19, 2022, it had signed a security pact with the Solomon Islands a move set to heighten the concern of the United States and allies Australia and New Zealand about growing Chinese influence in a region traditionally under their way. प्राइम मिनेस्टर मनेसा सुगावरे तोड परलिमेंट that a proposed security agreement would not include a Chinese military base चाइना ने कहा के 19 अपरेल 24 को इसने जजायर सुलमान के साथ एक security मोहदे पर दसकत किये है जो रवाईती तोड़ पर इनके रास्ते में आने वाले खिते में बढ़ते हुए चिनी असरोर्सों के बारे में अमरीका और तहादियों, अस्टेलिया और नीजूलैंड के ख़चावरे ने परलिमेंट को बताया कि मुजवजा security मोहदे में चिनी फोजी अद्दा शामिल नहीं होगा In मार्ट 2022, the museum of the future was the financial district of Dubai UAE which was founded by the Dubai Future Foundation मार्ट 2022 में मुस्टबेल का museum Dubai UAE का financial district था जिसकी बुनियाद Dubai Future Foundation ने रखी थी The United Nations General Assembly on 15th March 2022 resolution introduced by Pakistan Organization of Islamic Cooperation on the behalf adopted by consensus March 15 in International Day to combat Islamophobia 15 March in history that 51 Muslim worshippers and wounded 40 others in the 2019 New Zealand terror attack 15 March 2022 को अक्वाम में मुताहिदा की जनरल संब्ली में पाकिस्तान की तरफ से पेश की करारदाद इस्लामी तामन तन्जीम की जानब से इत्वा के रह से मन्जूर की गई 15 March इस्लामोफोबिया सिनमारा आलमी दिन है तारीक में 15 मार्च को न्यूजिलेंड वे 2019 के देशत गर्दाना खमलों में एक्रामन मुस्लमान नमाजी और 40 दिगर जखमी हुए थे In March 2022 गुगल's Air Red Alert System had been on Android phones in Ukraine March 2022 में गुगल का Air Red Alert System यूक्राइन में Android phones पर था